नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel versatile Varsha में। फ्रेंड्स, आज हम इस पैंट की कटिंग और stitching सीखेंगे, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें ताकि आपको ठीक से समझ में आ पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लाइनिंग फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद हम ऊपर से सीधा निशान लगा लेंगे। कपड़े को देख लेंगे सीधा है तो उसके बाद हम ऊपर से पूरी लंबाई लेंगे और लंबाई हमारी तेईस इंच, हमने तेईस इंच पर निशान लगाया। तेईस इंच के नीचे वाले की तरफ हमने एक निशान और लगाया ढाई इंच पर फोल्ड करने के लिए। उसके बाद हम लेंगे हिप का मेज़रमेंट, क्योंकि हम आ, कमर का पूरा नाप नहीं लेते हैं, हम हमेशा हिप का ही नाप लेते हैं कमर के लिए। तो कमर है हमारी छब्बीस इंच, उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा साढ़े छः इंच। तो यहाँ पर साढ़े छः इंच पर निशान लगा लेंगे। इस निशान के आगे लूजिंग के लिए डेढ़ इंच पर एक निशान और लगा लेंगे। तो टोटल साढ़े आठ इंच पे निशान हो गया है। क्रॉच लेंथ भी हम साढ़े आठ इंच पर ही लगाएंगे। इन निशानों को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर भी हम साढ़े आठ इंच पे निशान लगा, सॉरी नौ इंच पर निशान लगा लेंगे। यहाँ पर हम नौ इंच के लिए निशान लगा लेंगे। यहाँ पर क्रॉच की गोलाई दे देंगे। इस निशान के आगे हम डेढ़ इंच पर और निशान लगाएंगे। यहाँ से हम सेंटर निकाल लेंगे। इंच टेप को इस तरीके से फोल्ड करते हुए यहाँ पर हम सेंटर निकाल लेंगे बीच में। अब यहाँ से सेंटर को नाप लेंगे फोल्डेड साइड से, इस तरीके से रखेंगे और इसे नाप लेंगे। तो यहाँ पर बीच में सेंटर का निशान लगा लेंगे। अब इस सेंटर के निशान के दोनों तरफ हमें तीन तीन इंच पर निशान लगाना है। टोटल छः इंच पर निशान लगाना है मोरी के लिए। ये निशान को हम सीधा सामने वाले निशान पर मिला लेंगे। अब हम कर्व स्केल को लेंगे और कर्व स्केल की बाहरी साइड से हम कर्व का नाप लगा लेंगे, जहाँ पर हमने मोरी का नाप लगाया था। और फिर कर्व स्केल को पलट लेंगे और इधर साइड भी हम इसी तरीके से अंदर की तरफ से हमें कर्व स्केल पर निशान लगाना है। ये हमने निशान लगा लिया है।
कमर पे हम प्लेट डालेंगे तो उसके लिए भी हम सेंटर का एक निशान लगा लेंगे। इस सेंटर के निशान को हम तीन इंच नीचे की तरफ एक निशान लगा लेंगे और प्लेट्स के लिए हाफ हाफ इंच पर निशान लगा लेंगे। अब यहाँ कट कर लेंगे। अब हम बैक पार्ट कट करेंगे। तो बैक पार्ट के लिए हमने कपड़े को डबल फोल्ड किया है और फ्रंट पार्ट को उसके ऊपर रखा है। यहाँ से हम डेढ़ इंच निशान लगा लेंगे ऊपर, क्योंकि जब हम बैठते हैं तो पैंट पीछे से थोड़ा सा नीचे की तरफ खिसक जाती है, इसलिए हम यहाँ पर बैक पार्ट को लेंथ थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और नीचे साइड भी हम डेढ़ डेढ़ इंच पर निशान लगाकर इसे बढ़ा लेंगे लूजिंग के लिए। यहाँ पर भी डेढ़ इंच। तो हमने बैक पार्ट को डेढ़ डेढ़ इंच बढ़ा लिया है क्रॉच की साइड से, आसन की साइड से। एक ही साइड से हमें इसे बढ़ाना है, हम दोनों साइड से इसे नहीं बढ़ाएंगे। अब इस निशान को सीधा मिला लेंगे इस तरीके से और एक लाइन खींच लेंगे। तिरछी लाइन हमें खींचनी है। फिर हम आसन की लंबाई भी दे देंगे और गोलाई भी दे देंगे। अब हम स्केल को इस तरीके से रखेंगे और अंदर की तरफ से हमें यहाँ पर भी निशान लगा लेना है। और अब इसे कट कर लेंगे। अब हमारी ये पैंट कट गई है। अब इसे हम मेन फैब्रिक कट करेंगे इसके लिए। अब हमने ये फैब्रिक लिया है, इसको अच्छे से पिन अप कर लेंगे और बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर इसी तरीके से रखते हुए हम कट कर लेंगे। फ्रंट पार्ट कट चुका है, अब बैक पार्ट को कट करेंगे। बैक पार्ट भी हमने काट लिया है। पिन को हटा लेंगे। इनको खोल लेंगे।
इनको इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखेंगे। लाइनिंग को इनके ऊपर रख देंगे मेन फैब्रिक के ऊपर और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ दोनों पर मैंने सिलाई लगा लिया है और अब इनके यहाँ से पूरा इसमें सिलाई लगा लेंगे। यहाँ से सिलते हुए यहाँ तक आएंगे और चारों पार्ट पे इसी तरीके से सिलाई लगाने के बाद हम आसन को भी जोड़ लेंगे। इस तर, इस तरीके से रखते हुए एक दूसरे के ऊपर और आसन पे सिलाई लगा लेंगे दोनों पार्ट पे। ये देखिए आसन पे हमने सिलाई लगा लिया है यहाँ पर। अब इसको इस इस तरीके से खोल लेंगे। बैक पार्ट को रखेंगे, इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखेंगे। पहले हम साइड से सिलाई लगा लेंगे, यहाँ पर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे दोनों साइड। ये देखिए दोनों साइड हमने सिलाई लगा लिया है। अब हम इसको इस तरीके से रखेंगे, वन फोल्ड टू फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे, किनारे की सिलाई यहाँ पर लगा लेंगे। उसके बाद दोनों पे हमें सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पे इस सिलाई को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और दोनों साइड हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। ध्यान रहे हमारी आसन वाली जो सिलाई है वो एक दूसरे के ऊपर आनी चाहिए। ये देखिए हमने सिलाई लगाकर इसे तैयार कर लिया है और हमने यहाँ पर प्लेट्स भी डाल दी हैं। वो वीडियो में रिकॉर्ड नहीं हो पाया, मैं दिखा नहीं पाई आपको, लेकिन प्लेट्स आप जिस तरीके से आप निशान लगाते हैं उसी तरीके से आप फोल्ड करते हुए उस प्लेट्स को डाल सकते हैं। अब हम इंच टेप से कमर की पूरी गोलाई ले लेंगे, नाप लेंगे। तो लम गोलाई हमारी आई आई है तीस इंच। अब हम तीस इंच लंबा कपड़ा काट लेंगे बेल्ट के लिए। तो यहाँ से पहले हम ऊपर हमारा कपड़ा थोड़ा तिरछा सा है तो उसे सीधा कर लेते हैं। बेल्ट की लंबाई ले लेंगे तीस इंच और हमारा जो इलास्टिक है वो है डेढ़ इंच का, तो उसको डबल करेंगे तो आएगा तीन इंच और एक इंच हमें सीम अलाउंस के लिए चाहिए तो हमें चार इंच पर निशान लगाना है। चार इंच चौड़ी पट्टी हम कट कर लेंगे। अब इन निशानों को एक दूसरे के साथ मिला लेंगे और कट कर लेंगे।
अब लाइनिंग फैब्रिक को भी इसके ऊपर रखते हुए मेन फैब्रिक को कट कर लेंगे। ये हमने इसे कट कर लिया है। अब चारों ओर सिलाई लगाकर इसे फिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे फिक्स कर लिया है। अब पैंट को लेंगे इस तरीके से, इसके ऊपर रखेंगे, उल्टी तरफ हमें रखना है और इसे चारों ओर से सिलाई लगा लेंगे। जो साइड की सिलाई है वहाँ से हमें स्टार्ट करना है सिलते हुए। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लग चुकी है और ऊपर साइड से भी मैंने इसको हाफ इंच करीब फोल्ड कर लिया है। अब इसको इस तरीके से पलटेंगे ऐसे और इस सिलाई के ऊपर रखेंगे। यहाँ पर करीब दो इंच हम खुला रखेंगे थोड़ा सा और यहाँ से सिलाई लगाते हुए पूरे यहाँ तक आएंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे खुला रखा हुआ है इलास्टिक डालने के लिए। अब हमारी कमर की पूरी लेंथ थी तीस इंच, तो हमें इलास्टिक बीस इंच का काटना है। दस इंच कम कर देंगे तो बीस इंच का मैंने इलास्टिक काटा है। अब ये इलास्टिक इसके अंदर हमें डालना है, किसी सेफ्टी पिन की मदद से डालेंगे। यहाँ से इसको इस तरीके से आप सेफ्टी पिन की मदद से डालेंगे तो ये आराम से इसके अंदर चला जाता है। ये देखिए मैंने इसको डाल लिया है। पिन को निकाल लेंगे और इलास्टिक को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हुए स्टिच लगा लेंगे, पक्की सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद जहाँ पे ये खुला हुआ है यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे और एक सिलाई इलास्टिक को मजबूत करने के लिए सेंटर में लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगाकर तैयार कर लिया है और अब हमारा पैंट बनकर रेडी हो गया है। पैंट मैंने थोड़ा सा लूज़ बनाया था।
अगर आप पैंट को फिटिंग का बनाना चाहते हैं तो आप जो मैंने फ्रंट पार्ट पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था उसे आप ना लें, तो आपका पैंट फिटिंग।